हाँ जी, passive income passive income कमाना चाहते हो। तुम्हें आइडिया भी नहीं है कि कितने सारे बड़े बड़े यूट्यूबर्स तुम्हें ये सपना बेच रहे हैं passive income कमाने का और तुम उनके माया जाल में फंस रहे हो। दोस्त, एक बात को ध्यान में रखना। मैंने ना एक कोटेशन पढ़ी थी इंटरनेट पे, कहते pain is inevitable, suffering is optional. जो पेन है, जो दर्द है, जो तुम मेहनत कर रहे हो, जो तुम हार्डवर्क कर रहे हो, जो तुम इनपुट डाल रहे हो, वो तो इनएविटेबल है, वो तुम्हें डालनी ही पड़ेगी। पर जो तुम्हारी सफरिंग है, जो तुम दुख मनाते हो, मुझे इतना मेहनत करना पड़ रहा है, मैं हर हफ्ते इतना घंटा काम कर रहा हूँ, वो तुम्हारी सफरिंग ऑप्शनल है। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मेरी बात को ध्यान से समझो, बहुत पते की बात है, क्योंकि इस वीडियो में मैं जो तुम्हें कॉन्सेप्ट्स बताऊंगा, तुम्हें यहाँ पे होना अगर तुम जिंदगी में, वो तुम्हें यहाँ पे ले आएगी। ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट्स बताऊंगा जो तुम्हारे finance के बारे में जो तुम्हारी विचारधारा है उसको पूरी तरीके से चेंज कर देगी वो, और साइंटिफिक तरीके से, स्पिरिचुअल तरीके से, रिलीजियस तरीके से, तीनों तरीकों से आज ये जो passive income की मिथ है मैं इसको बस्ट करूंगा और मैं तुम्हें समझाऊंगा कैसे कुछ चंद यूट्यूबर्स थोड़ी सी फेम पाने के लिए कैसे अपने सब्सक्राइबर्स को गुमराह करते हैं ये बोल के कि बिना मेहनत के तुम पैसे कमाओगे। एक चीज तुम कॉमन सेंस लगाओ यार, पैसा एक ऐसी चीज है जो बेसिक नेसेसिटी है, हर इंसान को चाहिए। तुम्हें सरवाइव करना है, तुम्हें खाना खाना है, तुम्हें कपड़े खरीदने हैं, सारी बेसिक चीजें आज पैसे से आ रही हैं। और अगर किसी चीज को लेकर सबसे ज्यादा कंपटीशन है इस कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी में, तो वो पैसे कमाने का कंपटीशन है। हर इंसान आज की डेट में पैसा कमाना चाहता है क्योंकि उसे पता है पैसा उसकी 95% प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है। नो डाउट लाइफ में हमेशा कुछ ऐसी चीजें रहेंगी जो पैसों से सॉल्व नहीं हो सकती, पर आपकी लाइफ की 95 से 99% प्रॉब्लम्स सिर्फ और सिर्फ पैसा सॉल्व कर सकता है, और ये सच है। जो लोग इस बात को सुनते हैं और समझते हैं और मानते हैं वो ऑलरेडी अपना आधा रास्ता पार कर चुके हैं। ऐसे में आज कोई यूट्यूबर आता है और वो बोलता है कि तुम बिना मेहनत किए पैसे कमाओगे, मे, मेरी मैं जो एडवाइस दे रहा हूँ उसे सुन लो, तो वो तुम्हें गुमराह कर रहा है, क्योंकि खुद तो वो यूट्यूब पे वीडियोस डाल के, हाई प्रोडक्शन कंटेंट डाल के, वीडियो शूट करके, उसको एडिट करके, उसको प्रोसेस करके, उसको रेंडर करके, उसको अपलोड कर रहा है। खुद तो इतनी मेहनत कर रहा है वो पैसा कमाने के लिए, हर रोज नई वीडियो डाल रहा है, और तुम्हें वो कह रहा है कि बिना कोई इनपुट डाले तुम पैसा कमाओगे।
अब सबसे पहले तो समझते हैं passive income का मतलब क्या होता है और उसका कॉन्सेप्ट आया कहाँ से। शुरू से शुरुआत करते हैं। passive income क्या होती है कि तुम रोज गधा मजदूरी नहीं कर रहे हो, पर तुम्हारे पास ऐसे एसेट्स हैं जो तुम्हें ऑटोमेटिकली पैसा कमा के दे रहे हैं। तो ऑब्वियसली ये कॉन्सेप्ट तो सच है, पर इस कॉन्सेप्ट को अपनी लाइफ में, अगर आप मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हो तो क्या आप अपनी लाइफ में वो जो बातें होती हैं passive income की उन्हें अप्लाई कर सकते हो, या ये सिर्फ रिच क्लास लोगों की बात है? मैं तुम्हें एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। सपोज करो कि तुम एक बहुत अमीर घर में पैदा हुए हो, तुम जिस घर में पैदा हुए हो उसमें पचास करोड़ की प्रॉपर्टी है, तुम्हें इनहेरिटेंस में मिल रही है, एंड तुम्हें पता है कि एक प्रॉपर्टी से तुम्हें लाखों का रेंट आ रहा है और तुम्हें महीने के दस पंद्रह लाख रेंट पे आ रहे हैं। भाई फिर तो वो passive income है, तुम्हें बिना मेहनत के पैसा आ रहा है क्योंकि तुम पैदा ही ऐसी जगह पे हुए हो जहां पे मंथली दस पंद्रह लाख रुपए तुम, तुम्हें रेंट से आ रहे हैं। आज कोई यूट्यूबर आता है और वो यूट्यूबर ये बोलता है कि आप भी passive income क्रिएट कर सकते हो, तो इस बात में कितना दम है। सपोज करो तुम कहते हो कि मुझे पर मंथ वन लाख कमाना है, पर मुझे वो नौकरी करके नहीं कमाना, मुझे वो बिजनेस करके नहीं कमाना, मुझे वो वन लाख पर मंथ इस तरीके से कमाना है कि वो बस पैसा मेरे बैंक अकाउंट में आता रहे, हर महीने मुझे एफर्ट ना डालना पड़े, मुझे मेहनत ना करनी पड़े। तो वो कैसे आएगा? एक ऑप्शन तो जो सबसे कॉमन ऑप्शन है वो रेंट का, पर अगर आपको कोई एक ऐसी प्रॉपर्टी, पहली बात तो हर किसी के पास होती नहीं इतनी बड़ी प्रॉपर्टी की हर महीने वन लाख का रेंट आता रहे, ठीक है। और अगर तो तुम तुम्हें बनी बनाई मिल गई फिर तो बात ही अलग है, ठीक है। बट यहाँ पे मेरे वीडियो का टाइटल क्या है कि जो मिडिल क्लास लोग हैं क्या उनके लिए ये कॉन्सेप्ट वायबल है passive income का? क्योंकि तुम एक मिडिल क्लास आदमी हो, तुम महीने के पचास हजार कमा रहे हो, महीने का एक दो लाख कमा रहे हो, जॉब पे जाते हो, अपनी पैसा कमाते हो, और तुम्हें कोई आके बोलता है कि महीने का चार पांच लाख तो passive income से अपने आप आता है, तो क्या ये वायबल है? सपोज करो तुम्हें महीने का वन लाख पर मंथ का passive income कमाना है और तुम कहो कि मुझे प्रॉपर्टी से रेंट आता रहे, तो वो प्रॉपर्टी भी तो सात आठ करोड़ की है। इसके बारे में तो वो यूट्यूबर्स तुम्हें बताएंगे नहीं कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हें बिना मेहनत के वन लाख पर मंथ आता रहे, कहीं से passive income हो जाए कि तुम्हें मेहनत ना करनी पड़े और वो पैसा आता रहे, तुम कहो मुझे one lakh per month passive income चाहिए कि रेंट आता रहे, पर उस प्रॉपर्टी को बनाने के लिए तुम्हारे पास आज फिर आठ करोड़ कैश में होने चाहिए कि तुम आठ करोड़ की प्रॉपर्टी खरीद रहे हो और उससे तुम्हें हर महीने वन लाख आ रहा है रेंट के तौर पे। तो तुम कहोगे यार अगर मेरे पास आठ करोड़ जितने पैसे हैं तो मैं क्यों लगाऊंगा प्रॉपर्टी में, मेरे पास तो ऑलरेडी इतने पैसे हैं, मैं तो लाइफ एंजॉय कर रहा हूँ, फिर मेरे को passive income की जरूरत ही नहीं है, मैं एफडी करा लूंगा उसी से ज्यादा पैसा आ जाएगा। बात तो सही है ना, तो बेसिकली यार passive income सच है, ये बात सच है कि इस दुनिया में तरीके हैं इस तरीके से पैसे कमाने के जिसमें तुम अपना टाइम नहीं बेच रहे हो और ऑटोमेटिकली हर महीने पैसा तुम्हारे जेब में आ रहा है। पर ये जो वेल्थ होती है जिसके बारे में डिस्कशन की जाती है passive income के बारे में, ये जनरेशनल वेल्थ होती है। जनरेशनल वेल्थ होती है कि आज मेरे पास ये चीज़ पहले से थी, उसको मैं सही तरीके से उपयोग में लेके आया, उसको सही तरीके से उपयोग में लेके आने के बाद मैं उसको यूटिलाइज कर रहा हूँ, उसको कैपिटलाइज कर रहा हूँ इस प्रकार से कि आने वाले टाइम में वो मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट दे रही है। अब सपोज करते हैं कि तुम्हारे पास बहुत फालतू का पैसा पड़ा हुआ है, तुम्हारे घर के खर्चे अच्छे से चल रहे हैं और अब तुम्हें इंटरेस्ट आ रहा है कि मुझे passive income करनी है, तो इस बात की सेंस बनती है। हो सकता है तुम 40 साल के हो, 50 साल के हो, तुम्हारी रिटायरमेंट एज तुम्हारे पास आ रही है, तुम्हारे पास कोई पेंशन नहीं है, तुम गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं हो और तुम passive income के बारे में सोच रहे हो कि मैं इतना पैसा इंडेक्स फंड में डाल दूं, इतना स्टॉक में डाल दूं, इतना म्यूचुअल फंड में डाल दूं तो passive income आ जाएगी, डिविडेंड आ जाएगा। तो बात अलग है, इस, उस बात की सेंस बनती है कि तुम 50 साल के हो, तुम 40 साल के हो और तुम passive income की बात कर रहे हो, क्योंकि तुम्हें रिटायरमेंट के बाद तुम्हें कोई सोर्स ऑफ इनकम चाहिए होगा। पर वही कोई 20 साल का लड़का, 25 साल का लड़का आज सोचता है कि मेरे को passive income करनी है, तो वो बंदा जमा ही पागलों वाले काम कर रहा है। उससे वो बेसिकली आलसी बंदा है जो मेहनत नहीं करना चाहता। आज की डेट में यार दो तरीके हैं पैसा कमाने के, जॉब कर लो, बिजनेस कर लो, ठीक है। जो बाकी फालतू की चीजें हैं, बॉलीवुड एक्टर बन जाओ, बॉलीवुड एक्ट्रेस बन जाओ, उस पर तो मैं कमेंट ही नहीं करूंगा। 95% जनता आज दो तरीकों से पैसे कमाती है, या तो जन-, जनता जॉब करती है या जनता बिजनेस करती है। तो और जॉब वाले ज़्यादा हैं। बात तो जॉब वाला आदमी तो passive income के बारे में सोचे ही ना, उसके 10 घंटे तो वैसे ही ऑफिस में जा रहे हैं, वो अपना टाइम बेच के तो वैसे ही पैसा कमा रहा है, वो कहाँ से passive income करेगा। बचता है बिजनेस वाला बंदा। अब बिजनेस वाला बंदा passive income तब कमा पाएगा जब उसको पता होगा कि मेरे पास इतना एक्स्ट्रा पैसा पड़ा है, इसे मैं स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर दूं, इसे मैं म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दूं, यहाँ से मेरे को इतना डिविडेंड मिल जाएगा, तो उस बात की सेंस बनती है। पर आज की डेट में जितने भी ये यूट्यूबर्स हैं जो तुम्हें बोल रहे हैं कि तुम्हें बिना मेहनत किए पैसा मिल जाएगा, भाई तुम्हारा बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, तुम्हें समझ नहीं आ रही ये चीज़। जस्ट because कोई बंदा आज यूट्यूब पे आके कुछ भी बोल सकता है और तुम उसको मान लोगे, जस्ट because उसको हजारों लोग फॉलो करते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि वो बंदा तुम्हें सही राह दिखाएगा, वो बंदा तुम्हें सही डायरेक्शन दिखाएगा। तुम्हें अपने finance के साथ, तुम्हें अपने पैसों के साथ, तुम्हें अपनी मनी गेम को इंटेलिजेंटली खेलना होगा। तुम्हें ये समझना होगा कि पैसा जो है बहुत इंपॉर्टेंट एसेट है। आज सारी दुनिया पैसे के अराउंड घूम रही है। आज आप एक शॉपिंग मॉल में चले जाओ ना यार, एक है तुम बन ढन के जा रहे हो और एक है भिखारी। जो भिखारी है उसे शॉपिंग मॉल के अंदर एंट्री भी नहीं मिलती, उसका हुलिया देख के उसको मना कर दिया जाता है, ठीक है। तो मनी is important अब मैं ये नहीं कह रहा कि पैसा ही सब कुछ होता है बट इस चैनल पे तो मैं पैसे की बात करूँगा ना, क्योंकि इस चैनल की थीम ही finance है। इस इस पैसे की थीम ही ये है कि हम बिज़नेस के बारे में बात करते हैं finance के बारे में बात करते हैं। लाइफ में ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो तुम्हारे पैसों से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, जैसे कि तुम्हारे रिलेशनशिप्स तुम्हारे अपने घर वालों के साथ कैसे रिश्ते हैं, तुम्हारे दोस्तों के साथ तुम्हारा सर्कल कैसा है, ठीक है, ये सब तुम्हारी हेल्थ कैसी है तो ठीक है, क्योंकि आपकी हेल्थ ही आपकी असली वेल्थ है, आप फिटनेस पे आप कितना ध्यान दे रहे हो, ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। और ये जो हेल्थ वाला एस्पेक्ट है, मैं तो कहूँगा ये पैसों से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो तुम्हें ये देखना है कि तुम अपनी लाइफ में बैलेंस कैसे क्रिएट करो। अगर तुम 20 साल के हो ना भाई, तो और तुम्हें कोई ये सपने दिखा रहा है कि तुम passive income कमा लोगे, भाई वो तुम्हारा, तुम्हें वो गुमराह कर रहा है। सच सच बता रहा हूँ मैं, तुम्हें अगर पैसा कमाना है तो 20-25 साल के हो, तुम्हारे, तुम बुड्ढे नहीं हुए हो, तुम 20-25 साल के जवान हो। अगर तुम चाहो ना तो एवरेस्ट चढ़ सकते हो। और तुम्हें कोई आके इंसान आलसी होने की मोटिवेशन दे रहा है कि तुम मेहनत ना करो, बिजनेस ना बनाओ, प्रोडक्ट ना बनाओ, कस्टमर के साथ मीटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, क्लाइंट के साथ मीटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, बिजनेस में ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, जॉब इंटरव्यू देने की ज़रूरत नहीं है, जॉब में अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई तुम्हें ये सब कह रहा है कि तुम ऐसे वैसे करके कोई टेढ़े मेढ़े रास्ते से पैसे कमा लोगे, तो वो passive income का ढोंग पीट रहा है और तुम उसमें फंस चुके हो, तुम इस चीज़ को समझ नहीं रहे हो। तो अपने आप को वो लिबर्टी दो, अपने आप को वो बेसिकली एक ऑप्शन दो कि तुम मेहनत करो, क्योंकि दुनिया का तो काम ही है तुम्हें अपने फायदे के लिए गलत एडवाइस देना। मैं तुम्हें, मेरा चैनल पे भी बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर नहीं है, हाँ, मुश्किल से 1500 सब्सक्राइबर हैं, 1500 सब्सक्राइबर हैं। क्यों मेरे सब्सक्राइबर इतने कम क्यों हैं? क्योंकि लोगों को सच सुनना ही नहीं है। लोग चाहते हैं कि जो वो सुनना चाहते हैं यूट्यूबर वो बोल दे, ताकि उनके जो मन में एक कन्फर्मेशन बायस है कि मैं सही था वो वैलिड प्रूफ हो जाए। तो अगर तुम चाहते हो कि तुम सच सुनो, चाहे वो कितना भी कड़वा क्यों ना हो, और तुम्हें सही, तुम्हें जिंदगी में एक सही रास्ता मिले, तुम सही रास्ते चलो, तुम मेहनत के रास्ते चलो। जैसे भगवत गीता में कहा गया है कि कर्म योग करो, कर्म में ही तुम्हारा फल है, और फल के बारे में चिंता ना करो, कर्म करो। अगर तुम उस रास्ते पे जाना चाहते हो जो हमारी संस्कृति ने हमें सिखाया है, अगर तुम मेहनत करना चाहते हो, अगर तुम ये जो सो कॉल्ड वेस्टर्न कॉन्सेप्ट्स हैं passive income के, इनसे दूर रह के जो भगवत गीता में बोला है, अगर तुम उसका तुम फॉलो करो, तो भाई पैसे तो तुम वैसे भी कमा लोगे। पैसा कमाना कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, भिखारी से लेकर इंडस्ट्रियलिस्ट सब पैसा कमा रहे हैं। पर तुम्हें ये देखना होगा कि आज तुम 20-25 साल के हो, 30 साल के हो, तुम अपनी एनर्जी के पीक पे हो, तुम नए नए कॉर्पोरेट में एंटर किए हो, और तुम ये नहीं कह सकते कि मुझे passive income चाहिए। तुम्हें अपने माइंडसेट को चेंज करना होगा।
तुम्हें अपने माइंडसेट में शिफ्ट लेके आना होगा और तुम्हें ये समझना होगा कि आज नहीं तो कल मुझे मेहनत करनी पड़ेगी। हो सकता है जब मैं 40-50 साल का हो जाऊं, मेरे हाथ पैर ना काम कर रहे हो, मैं थक रहा हूँ, मेरी रिटायरमेंट एज पास आ रही हो, उस टाइम पे passive income का पूरा पूरा मतलब बनता है। पर अभी तुम 20, 25, 30 साल के हो, तुमने लिटरली अपना करियर स्टार्ट किया है। अभी तो तुम ऐसी बातें ना सोचो ना, अभी तो तुम मेहनत करके प्रोडक्ट बिल्ड करो, बिजनेस बिल्ड करो, नए नए चीज़ें ट्राई आउट करो, ऐसे मेहनत करो। तो वीडियो का टारगेट यार 50 लाइक्स का है, मुझे किसी भी कीमत पे चाहिए। मतलब इतना ब्रूटली ऑनेस्ट होके कोई भी तुम्हें लाइफ की ढंग की एडवाइस नहीं देता और फाइनेंशियल एडवाइस तो तुम्हें कोई नहीं देता इतने ढंग से। चैनल मुझे सब्सक्राइब चाहिए, ये मैं मजाक नहीं कर रहा, मैं तुम्हें बता रहा हूँ, कर दो चुपचाप। और इससे इससे बढ़िया एडवाइस तुम्हें फाइनेंसेस की कहीं मिलेगी नहीं, मैं लिखवा के तुम्हें दे रहा हूँ। तो तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, मेहनत करते रहो, फाड़ दो, और हर वो इंसान जो तुम्हें अंडर एस्टिमेट कर रहा है ऐसे रिजल्ट लेके आओ कि उसे दिखाओ कि तुम चीज़ क्या हो। Good bye, take care, subscribe कर देना, गुड बाय।